Hello everyone, welcome to Tutorials Point. इस video में हम शुरू करने वाले एक नया चैप्टर एंड चैप्टर का नेम है Quadrilaterals. तो यहां हम इस video में क्या पढ़ेंगे, एक तो हम जानेंगे कि Quadrilaterals होते क्या हैं, उनका इंट्रोडक्शन, एंड बात करेंगे angle sum property of quadrilateral के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले अगर आपको मैं चार पॉइंट दूं कि आपके पास चार पॉइंट्स हैं, तो उसके डिफरेंट केसेस हो सकते हैं कि वो कैसे आपस में ज्वाइन हो रहे हैं। लाइक like यहां पे देखिए आप, ये डिफरेंट केसेस हैं हमारे पास। सपोज चारों पॉइंट एक ही स्ट्रेट लाइन में लाई कर रहे हैं तो उनको हम इस तरह ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। तीन हमारे पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन में है, एक अलग है, तो उनको हम ट्राइंगल की हेल्प से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर चारों अलग अलग जगह पे हैं तो कुछ इस शेप से हम उनको ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये हमारे पास कुछ पास कुछ केसेस थे जब चार पॉइंट्स हैं हमारे पास एंड उनके डिफरेंट केसेस की वो किस तरह लाई कर रहे हैं, राइट। तो क्वाड्रिलेटरल क्या है? देखिए, क्वाड्रिलेटरल एक्चुअली में दो टर्म से मिलकर बना है, क्वाड जिसका मतलब होता है फोर एंड लेटरल जिसका मतलब होता है साइड। तो ऐसी शेप जो फोर साइड से मिलकर बनी हो वही है हमारा क्वाड्रिलेटरल। हमारा कोई भी क्वाड्रिलेटरल एक ऐसी क्लोज फिगर है जो लाइन मतलब चार लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से मिलकर बना है एंड ये चारों लाइन सेगमेंट उस क्वाड्रिलेटरल की साइड्स होते हैं। अब देखिए, एक क्वाड्रिलेटरल को हम कह सकते हैं कि एक फोर साइडेड पॉलीगन है। जो शेप की बात हमने की थी जब चारों पॉइंट अलग अलग जगह पे थे, वो एक क्वाड्रिलेटरल ही है। आप यहां देखिए चार साइड्स हमारे पास, one two three and four. तो ये चार साइड से मिलकर जो हमारी क्लोज शेप बन रही है यही हमारा क्वाड्रिलेटरल है। अब देखिए, एक क्वाड्रिलेटरल अगर हम कंसिडर करें जो है ए बी सी डी, ये चार पॉइंट हमारे पास ए बी सी डी, इनको हमने लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से ज्वाइन कर दिया, क्लोज फिगर बना दिया। अब इसके बारे में हम बेसिकली क्या कह सकते हैं कि इसमें चार साइड्स हैं, कौन कौन सी? A B, B C, C D and D A, ये चार साइड है। चार ही हमारे पास यहां पे वर्टिसेस हैं। वर्टिसेस क्या क्या हैं? A, B, C and D, right. And यहां पे हमें आप देखेंगे तो चार इंटरनल Angles भी मिलते हैं, जो कि है angle A, angle B, angle C and angle D. तो ये हमारे पास कुछ बेसिक बातें थी जो क्वाड्रिलेटरल की है। एंड अगर आप अपोजिट वर्टिसेस को ज्वाइन करें, जैसे ए को सी के साथ, तो आपके पास इस क्वाड्रिलेटरल में दो डायगोनल भी मिलेंगी, एक A C and B and D को ज्वाइन करेंगे तो ये बी डी, राइट। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं क्वाड्रिलेटरल के बारे में, ठीक है। अब देखिए angle sum property क्या होता है। ट्राइंगल चैप्टर में आपको पता है triangles के बारे में कि एक ट्राइंगल के इंटरनल Angles का सम हमेशा एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो ये चीज अप्लाई होती है क्वाड्रिलेटरल में भी। क्वाड्रिलेटरल की भी एक अपनी एक angle sum property है, उसके अकॉर्डिंग किसी भी एक क्वाड्रिलेटरल के इंटरनल Angles का सम हमेशा तीन सौ साठ डिग्री होगा।
एंड इसको हम प्रूव भी कर सकते हैं। कैसे? सपोज आपके पास ए बी सी डी ये क्वाड्रिलेटरल है, इसको मैं अगर एक डायगोनल के अलोंग डिवाइड करूं, मतलब कोई भी एक डायगोनल को ज्वाइन करूं, सपोज हमने ए एंड सी को ज्वाइन कर दिया, तो हमारे पास ए सी एक डायगोनल होगी। इस डायगोनल ए सी ने ए बी सी डी जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है इसको दो triangles में डिवाइड कर दिया, राइट। एक तो A C D and A B C, आपको दिख रहे हैं दो triangles. वैसे तो आइडिया आपको आ गया होगा कि हम कैसे प्रूव करने वाले हैं, पर देखिए आपके पास जो ट्राइंगल ए सी डी है, अगर इस ट्राइंगल को हम कंसीडर करें एंड इसमें angle sum property of triangle लगाएं, तो एंगल डी ए सी यानी कि ये angle plus angle D C A ये angle and plus angle D खुद, तो इन तीनों एंगल का सम किसके इक्वल होगा? एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि एक ट्राइंगल के तीनों इंटरनल Angles का सम किसके इक्वल होता है? एक सौ अस्सी डिग्री। तो यहां से हमें मिली एक इक्वेशन, इसको हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन। सेम हम angle sum Property apply करते हैं ट्राइंगल ए बी सी में। तो ट्राइंगल ए बी सी में देखिए आप angle B A C plus angle B C A and plus angle B, इन तीनों का जब आप सम करेंगे ये भी किसके इक्वल आएगा? ये भी एक सौ अस्सी डिग्री के इक्वल आएगा, क्योंकि ये angle sum Property हम अप्लाई कर रहे हैं ट्राइंगल ए बी सी में। तो इस इक्वेशन को हम अगर दे देते हैं नंबर टू, तो जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है वो इन दोनों ट्राइंगल से मिल के बना है। तो अब हम क्या करेंगे, equation one and equation two को ऐड कर देते हैं। तो ऐड करेंगे तो D A C plus D C A plus angle D, B A C plus B C A plus angle B, ये किसके इक्वल होगा? एक सौ अस्सी डिग्री प्लस एक सौ अस्सी डिग्री के, राइट। अब देखिए एक सौ अस्सी प्लस एक सौ अस्सी तीन सौ साठ, ये तो सीधा है, पर अगर D A C and B A C इन दोनों को मैं एक जगह लिखूं plus angle B and D C A plus B C A इनको एक जगह लिख के प्लस एंगल डी, ये पूरी इक्वेशन हमारी तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल होगी, राइट। अब देखिए डी ए सी ये वाला angle plus angle B A C ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल मिलके हमारा कौन सा एंगल बना रहे हैं? ये पूरा एंगल है, इसको हम क्या कह सकते हैं? Angle A, right. Angle B हमारे पास है ही। अब डी सी ए यानी कि ये एंड बी सी ए यानी कि ये एंगल, ये दोनों एंगल मिलके क्या बना रहे हैं? पूरा एंगल ये वाला यानी कि एंगल सी। तो इन दोनों को मिलके हम लिख सकते हैं एंगल सी के equal, right, plus angle D, ये हमारा इक्वेशन किसके इक्वल हो गया? तीन सौ साठ डिग्री के। तो यहां से हमें मिला that A plus B plus C plus D, ये चारों एंगल का सम तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल है। एंड यही हमें इस angle sum Property में कहा गया है कि किसी भी एक क्वाड्रिलेटरल के चारों इंटरनल Angles का सम हमेशा तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल होगा।
एंड यहाँ पे हमने बात करी क्वाड्रिलेटरल की एंड उसकी angle sum Property को भी जाना। नेक्स्ट video से हम बात करेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल कि क्या क्या टाइप हो सकते हैं क्वाड्रिलेटरल के, उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में जानेंगे एंड बहुत कुछ स्टडी करेंगे इस चैप्टर में। Okay guys, thank you.